आज हम बनाएंगे प्रोमो ग्रेनेट इसे बनाने के लिए हमें चाहिए क्रोचेट थ्रेड एंकल का थ्रेड है ये नमबर एइट हमें चाहिए हूप 0.5 mm, सीजर, ग्लू, वायर, हमें चाहिए इस तरह के पर्ल, यदिम हूप, काटर और प्लायर, स्टार्च तो चलिए फ्रेंट्स इसे हम बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम लिप बनाएंगे इक नॉट लगाएंगे अब हम बनाएंगे स्लिविशिज लगाएंगे नेक्स्ट चेन में वन सिंगल क्रोशे बनाएंगे नेक्स्ट चेन में हाफ डबल क्रोशे नेक्स्ट चेन में वन हाफ डबल क्रोशे next chain में one single crochet next chain में slip stitch लगाएंगे straight को खीज़के से tight करेंगे देखें friends, leaf बन गई इस तरह three leaves हमें साथ में बनाना है next seven chain मनाएंगे one, two, three, four, five, six, seven first बली chain स्किप करेंगे second chain में slip stitch लगाएंगे next chain में one single crochet मनाएंगे next chain में one half double crochet मनाएंगे next chain में one half double crochet मनाएंगे next chain में one single crochet next chain में sleeve stitch next chain में one single crochet next chain में one single crochet next chain में one single crochet chain में one half double crochet next chain में one half double crochet next chain में one single crochet बनाएंगे next chain में sleeve stitch लगाएंगे अब straight को यहां से cut कर लेंगे देखिये friends लीप बन गई friends अब हम इसमें stars लगाएंगे back side में stars अप्लाई करना है stars लेना है इसे हम back side में लगाएंगे इस तरह से अब हम इसे dry होने के लिए छोड़ देंगे friends अब हम प्रोमो ग्रेनाट बनाएंगे सबसे पहले एक रिंग बनाएंगे रिंग बन गई अब हम चैन बनाएंगे चैन वन इस रिंग में हम बनाएंगे 6 single crochet one single crochet two single crochet three four five six straight कोखिश के tight करेंगे इसे पर्स्ट बली स्टीच में स्लिव स्टीच लगाएंगे चैन वन बनाएंगे सेम स्टीच में two single crochet बनाएंगे सेम स्टीच में two single crochet next stitch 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 में two single crochet first बली stitch में स्लिव स्टीच लगाएंगे chain one बनाएंगे अब हम सेम stitch में one single crochet बनाएंगे next stitch में one single crochet next stitch में one single crochet next one single crochet next one single crochet next one single crochet इस तरह इस राउंड को complete करेंगे first बली स्टीच में स्लिव स्टीच लगाएंगे chain one बनाएंगे सेम स्टीच में two single crochet बनाएंगे next stitch में two single crochet next two single crochet सेम स्टीच में two single crochet बनाना है next stitch में two single crochet next stitch में two single crochet इस तरह इस राउंड को complete करेंगे अब first बली स्टीच में स्लिव स्टीच लगाएंगे chain one बनाएंगे सेम स्टीच में one single crochet बनाएंगे next stitch में one single crochet next stitch में one single crochet next one single crochet next one single crochet next one single crochet next one single crochet स्टरह इस राउंड को complete करेंगे first बली स्टीच में स्लिव स्टीच लगाएंगे chain one बनाएंगे chain stitch में one single crochet next next स्टीच में one single crochet next one single crochet next one single crochet next one single crochet next next chain one बनाएंगे same stitch में one single crochet बनाएंगे next stitch में one single crochet next stitch में one single crochet, next stitch में one single crochet, next one single crochet, next one single crochet, next one single crochet, इस तरह हर एक stitch में one one single crochet बनाएंगे, इस राउंड को complete करेंगे, अब पर्स्ट वाल स्टीज में यहां स्लिव स्टीज लगाएंगे, चेन वान बनाएंगे, अब इसमें इस पर्ल को हम डाल देंगे इस तरह से, अब यहां हम चेन, इस तरह से, वान चेन बना लिएंगे, शेम स्टीज में निडिल को इस तरह से डालेंगे, प्रेट को इस तरह से लेके आएंगे, नेक्स्ट वाली स्टीज में फिर से निडिल डालेंगे, इस तरह से ट्रेट को ले आएंगे, फ्री ट्रेट है, निडिल में इसे वान चेन में लेंगे, इस तरह से हमें डिक्रीज करना है, इहां, सिंगल क्रोशे, नेक्स्ट वाली सिंगल क्रोशे में इस तरह निडिल डालेंगे, प्रेट को पापस, इस तरह से लेके आएंगे, नेक्स्ट स्टीच में इसी तरह प्रेट को ले आएंगे, फ्री प्रेट है, इसे हम वान चेन में लेंगे, इस तरह से, टू टू स्टीचेज हमें इहां डिक्रीज करना है, इस तरह से, इसे एक चेन में लेंगे, इसे तरह हमें फिर से, टू स्टीचेज डिक्रीज करना है, इस तरह इस राउंड को कम्प्लीट करेंगे, कम्प्लीट है यह राउंड, अब फर्स वाल स्टीच में यहां स्लिव स्टीच लगाएंगे, चेन 1 बनाएंगे फिर से, सेम स्टीच में 1 सिंगल क्रोशे बनाएंगे, नेक्स्ट स्टीच में 1 सिंगल क्रोशे बनाएंगे, स्टीच में 1 सिंगल क्रोशे, इस तरह इस राउंड को कम्प्लीट करेंगे, फ्रेंट्स, फर्स वाल स्टीच में स्लिव स्टीच लगाएंगे, कम्प्लीट है एराउंड, अब हम फिर से यहां चेन 1 बनाएंगे, यहां 2, 2 स्टीच, फिर से हम डिक्रीज करेंगे, इस तरह निडिल को इसमें डालेंगे त्रेड को इस तरह वापस लाएंगे, next वाली stitch में needle इस तरह से डालना है thread को इस तरह से लेके आएंगे three thread है इसमें इसको एक chain में लेंगे next वाली stitch में इसी तरह needle को डालेंगे इस तरह से thread को वापस लाएंगे next वाली stitch में इस तरह needle डालेंगे thread को लेके आएंगे इसे एक chain में लेंगे next सी तरह decrease करना है हमें two two stitches सी तरह हम stitch लगाएंगे इसमें next वाली stitch में भी हमें सी तरह needle को डालेंगे next वाली stitch में फिस से इस तरह needle डालना है thread को स्थर लेके आना है और यहां एक chain में लेना है next वाली stitch में फिस से हम यहां सी तरह needle को डालेंगे next वाली stitch में फिस से सी तरह needle डालेंगे thread को वापस स्थर से लेके आएंगे देखिये फ्रेंट्स अब यह complete है thread को हम यहां से cut कर देंगे अब हम यहां फिस्ट वाली stitch में slip stitch लगाएंगे अब हम यहां six single crochet फिर से बनगे third number वाली single crochet में इस तरह needle को डालेंगे और यहां एक slip stitch लगाएंगे ऐसे thread को यहां से cut करेंगे इस तरह यहां हमने double करके इस तरह thread को रख्या है अब यह complete है friends अब हम flower को बनाएंगे नीचे सबसे पहले एक ring बनाएंगे अब हम में हाँ three chain बनाएंगे one two three first वाली chain स्कीप करेंगे second chain में slip stitches लगाएंगे next chain में one single crochet बनाएंगे यहां इस रिंग में फिर से हम slip stitches लगाएंगे next three chain बनाएंगे one two three first वाली chain स्कीप करेंगे second chain में slip stitches लगाएंगे next वाली chain में one single crochet बनाएंगे इस रिंग में फिर से हम slip stitches लगाएंगे next three chain one two three first वाली chain स्कीप करेंगे second chain में sleeve stitch next chain में one single crochet बनाएंगे इस रिंग में पिर से हम slip stitches लगाएंगे next three chain बनाएंगे one two three first वाली chain स्कीप करेंगे second chain में sleeve stitch लगाएंगे next chain में one single crochet इस रिंग में फिर से हम sleeve stitch लगाएंगे three chain मनाएंगे one two three first वाली chain स्कीप करेंगे second chain में sleeve stitch लगाएंगे next chain में one single crochet इस रिंग में फिर से हम sleeve stitch लगाएंगे अब straight को यहां से cut कर लेंगे straight को नीचे डालेंगे इहां इसके अंदर इस तरह से डालेंगे और नीचे इसे लेकर आएंगे इसे लेकर आएंगे देखे फ्रेंट्स अब है complete है इसमें भी हम थोड़ी सी stars लगा देंगे इस तरह बैक साइड में हमें stars लगाना है अब नीडिल से इसको यहां नीडिल में प्रेस करेंगे इस तरह से इसे शेप देंगे इस तरह से बना लेना है अब हम इसे ड्राइ होने के लिए छोड़ देंगे फ्रेंट्स अब हम इस लीड के स्टीक बनाना है इसके लिए small pieces में हमें wire कट कर लेना है ऐसे two pieces हमें wire से ये next इसके स्टीक बनाएंगे इसके साब से हम यहां थोड़ा सा extra है यहां हमने hold किये हैं इसे इसाब से हम ले लेंगे इसको इस तरह से और इसको डबल करेंगे इसको इहां से कट कर लेंगे इसको इहां अच्छी तरह hold कर लेंगे इस तरह से बराबर कर लेना है अब हम लीप में स्टीक लगाएंगे इसके साथ इस तरह से लगाना है सबसे पहले हम यहां वायर में थोड़ी सी ग्लू लगा लेंगे इस तरह को इसके उपर इस तरह बांद लेंगे स्लीप को इसके साथ हम यहां इस तरह से बांदेंगे राइट करके हमें से बांदना है इस तरह से तरह से बिलकुल पास पास घुमाना है इस तरह से अब यहां ग्लू लगाएंगे इस तरेट को इसके उपर इस तरह से चिपका देंगे तरेट को इहां से हम कट करेंगे स्लीप को थोड़ा सा इस तरह से पोल्ड कर देंगे इस तरह यहां थोड़ी सी ग्लू लगा लेंगे और इसको इस तरह से चिपका देंगे इस तरह से और एक पिस हम बना लेंगे अब हम इसमें स्टिक लगाएंगे इस वायर को लेना है यहां ग्लू लगा लेंगे इसको इसके साथ यहां पकड़ना है वायर के साथ अब हम इसके उपर थोड़ी सी और ग्लू लगाएंगे इसके उपर रखेंगे और इसको यहां ग्लूणाएंगे इस तरह से ग्लूणा के लेता है और ज़़ी आभी माइए इसे टाइड करके बांधना है इस तरह से ग्लूणा के रहे बिल्कुल पास पास इस तरह प्रेट को घुमाना है अब यहां हम लिप लगाएंगे लिप लेना है इसको हम यहां इसके साथ मानेंगे इस तरह से टाइट करके हमें सिवानना है यहां आसे नेक्स्ट फिर से यहां और एक लिप इस तरह से हम लगाएंगे यहां से इसको इसके साथ मानेंगे यहां स्टिक को थोड़ा सा हमें हां छोटा कर लेंगे अंदर डाल देंगे यहां त्रेट के नीचे और इसको इस तरह से बांद लेंगे इस तरह से बांदना है हमें इसको इहां तक बांदेंगे और एक्स्टा त्रेट है इससे हम कट कर लेंगे वायर भी यहां से एक्स्टा वायर है इससे कट कर लेंगे इससे भी और इससे ब्लीप वायर हम यहां से कट कर लेंगे इस्टा त्रेट है इस त्रेट को भी हम यहां से कट कर लेंगे इसको हम इसके साथ यहां से मानेंगे अब हम इसको यहां से फोल्ड करेंगे इस तरह से हूख बनाना है हमें यहां इस तरह से फोल्ड कर लेंगे इसको हम यहां से कट कर लेंगे अब एक्स्रा है वायर से हम यहां से कट करेंगे त्रेट भी हम यहां से कट कर लेंगे अब हम इसको हम इसके साथ इस तरह से बांदेंगे यहां ऐसे बिल्कुल पास पास हम इस तरह प्रेट को इहां घुमाएंगे इस तरह से बांदेंगे अब हम इहां ग्लू लगाएंगे इस तरह से प्रेट को इसके ऊपर इस तरह से फिर से घुमाएंगे यहां ऐसे इसे चिपका देंगे तरह को इहां से कट कर लेंगे अब इस प्लावर को लेंगे एक्स्टा थ्रेड है इसे हम यहां से कट कर देंगे अब इसमें थोड़ी सी ब्लू लगा देंगे चिपका देंगे तरह को अंदर नेडिल से इसे प्रेस कर लेंगे नेक्स्ट यहां ब्लू लगाएंगे और इसको यहां चिपका देंगे नेडिल से इसे यहां प्रेस करेंगे अच्छी तरह चिपका देंगे बिल्कुल नेडिल में इसे चिपकाना है इस तरह अब हम इसमें फूक लगाएंगे फूक को यहां से खोलेंगे इसको यहां लगाएंगे इससे हम यहां से बंद कर लेंगे इसकारा कम्प्लेट है यह फ्रेंड्स हमारे दोनो यार्डिंग्स रेडी है कर दो झाल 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 झाल